एलो एभरिवन हम लोगों ने बी जो क्लास का आप लोगों का एक्जाम होने वाला है दिसंबर में उसके लिए हम लोगोंने फिजिक्स का बहुत सारा इसमें आपको बताना है कि कौन सा स्टेट्मेंट जो है वो सकते है और कौन से स्टेटमेट्ट जो है ऑ सतिय एठें तो कंदें गए पहला सवाल दिया हुण है कि प्रकास की जुक्त चाल होती है वह भिण भिन माध्यमों में भिさ को यह बिल्कुल सही तथ्य है को करेक्ठ तेकर किया ट्रू होगा आपको भी याद मेह क्या प्रकास है प्रकास की जो चाल है भिन्य भिन्य माध्यमों में भिन्य होती है तो यह true हो जाएगा फिर अगला question दिया हुआ है कि स्वेत प्रकास का अव्याई वर्णों में विभाजन वर्ण विछेपन कहलाता है तो पहले आप यह जान लीजिए हम लोग पिछले question में किये थ है कि जो स्वेत प्रकास होता है उसमें साथ वर्ण होते है ठीक है साथ वर्ण होते है यानिकि उसमें साथ रंग होते है ठीक है और जब ये स्वेत प्रकास किसी प्रिज्म से होकर गुजरता है तो ये अपने साथ अलग अलग रंगों में तूट जाता है ठीक है जिसमें सबसे उपर जो होता है वो लाल रंग होता है और सबसे नीचे जो होता है वो वाइलेट यानि की बैगनी रंग होता है ये आ कि शूरे का जू सुवेत रंग उसमें कितने रंग होते हैं और वर्ण वीचेपन किसे कहते हैं तो उन चून सात रंगो का स्वेत रंग में से टूट कर अलग अलग हो जाना उसे हम लोग वर्ण वीचेपन कहते हैं ठीक है I think आपको समझ आ रहा होगा अब हम लोग करते हैं अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन दिया है कि विध्यूत आवेस का एसाई मात्रक जो है वो कूलम ही होता है तो ये भी बिल्कुल सही हो जाएगा साथ साथ हैं हम लोग दो तीन चीजे फिर से जान लेते हैं जैसे कि विध्यूत धारा तो विध्यूत धारा का जो एसाई मात्रक होता है उसको हम लोग बोलते हैं एंपियर उसको हम लोग अंपियर बोलते हैं ठीक है ये आपको याद रखना है ये एंपियर हो जाएगा उसक बाद दूसरा चीज जो है एक सेकंड विभुवांतर जो होता है विभुवांतर की जो ये उम्यों का बोलते हैं वोल्ट होतोग Top Publish कहा जाता है ऑसके बाद तीसरा है याद आपको रखना है प्रतिरोध तो जो प्रतिरोध होता है प्रतिरोध जो है उसका एसाई मातरक क्या होता है उसका एसाई मातरक होता है ओम तो एक साथ हम लोग इतने सारे SI मात रखों के बारे में जानगा है तो यहाँ पर बिल्कुल सही दिया हुआ है क्या होगा जो आवेश का SI मात रख है हो कूलम होगा फिर अगला सवाल दिया है कि विद्यूत मोटर यांत्रिक उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदलता है देखें यह बिल्कुल गलत है यह गलत है आपको याद रखना है एक ट्रिक बताते है EM इलेक्टिक मोटर क्या करता है electrical energy को mechanical energy में convert करता है ठीक है, एक electrical energy को mechanical energy में convert करता है, मतलब, electrical का मतलब क्या हुआ, विध्यूत उर्जा को, mechanical का मतलब हुआ, यांत्रिक उर्जा, यांत्रिक उर्जा में बदलता है, तो ये गलत दिया है, अब चलिए आपको यहाँ पर जो एक काम का परिभासा आपको चाहिए था, वो परिभासा आपको मिल गया, वो परिभासा क्या है, कि electric motor क्या होता है, तो electric motor एक ऐसा यंत्र है, जो की विध्यूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में बदलता है, ठीक है, अब हम लोग करते हैं, अगला question बोल रहा है, कि किसी वस्तु में संबेग परिवर्तन का दर आरोपित, बल के समा समानुपाती होता है, यह बिल्कुल सही है, यह कहना चाहा रहा है, कि जो बल होता है, वो बल जो होता है, यह इसको F लिखते हैं, फोर्स, वो समानुपाती होता है, MB-MU के, तो यह सही चीज है, यह होता है, ठीक है, आपको भी यह चीज याद रखना है, तो यह सही होगा, जो किसी भी वस्तु में जो समवेग परिवर्तन की दर होती है वो अच्छा दर बोला है यानि इसको समय से भाग देना होगा तो यह आपको याद रखना है कि जो force होता है वो directly proportional होता है rate of change of momentum तो यहाँ पर आपको याद रखना है कि समवेग के परिवर्तन की दर जो होती है आरोपित वलके समानुपाती होती है यह बिल्कुल सही है चीक है अब हमनों करेंगा अगला question दिया है कि समवेग में परिमाण और दिसा दोनों होते हैं बिल्कुल समवेग जो है एक सदी सरासी है तो सदी सरासी में सदी सरासी सम्वेग जो है एक सदी सरासी है और सदी सरासी में क्या होता है सदी सरासी में 100 से याद रखे 100 मतलब साथ में जो दिसा के साथ में हो उसको हम लोग सदी सरासी कहते हैं तो सदी सरासी में परिमाण और दिसा दोनों होती है तो यह बिल्कुल सही हो जाएगा और सम्वेग किसके बराबर होता है सम्वेग जो होता है वो फिर से एक बार बता देते हैं द्रब्यमान और वेग के गुननफल के बराबर होता है ठीक है अब हम लोग करेंगे अगला क्वेश्चन अगला क्वेश्चन क्या है हमारा अगला क्वेश्चन दिया है कि बल जो है वो द्रब्यमान और त्वरण के योग के बराबर होता है ये गलत हो जाएगा आपको पता है बल जो होता है वो मास इंटू एक्सिलरेशन यानि कि द्रब्यमान द्रब्यमान गुना त्वरण इसके बराबर होता है ठीक है जो बल होता है वो द्रब्यमान गुना त्वरण के बराबर होता है तो यहाँ पर ये गलत हो जाएगा यहाँ पर दिया है कि उनके योग के बराबर होता है तो यहाँ पर योग ना होकर यहाँ गुननफल हो प्रतेक वस्तू में होता है, यह बिल्कुल सही है, जड़त्व जो है किसी भी वस्तू का आंतरिक गुण होता है, तो यह आपको याद रखना है, जड़त्व किसी भी वस्तू का आंतरिक गुण होता है, तो यह आपको याद रखना है, जड़त्व किसी भी वस्तू का आंतरि से होता है तो यह भी सही हो जाएगा ठीक है तो यह आप लोगों का ट्रू पॉल्स था उमीद है आपको अच्छा लगा होगा बहुत जल्दी आपको अगला वीडियो आपको इसका लेकर आएंगे जो की जिसमें की हम लोग यह अती लगू उतरिये प्रश्ण और उसके बाद यह लगू उतरिये प्रश्ण करेंगे यह आप लोग एक बार देख लिजिए यह सारे के सारे क्वेश्चन जो है वो बीबोस के साइट से उठाए गए हैं यहाँ पर आप देख लिजिए यहां लिखा भी हुआ है कि यह बीबोस का जो आपका विज्ञान का विसाय कोड है वही विसाय कोड इसमें भी है आप देख सकते हैं 216 तो आपको इसी इन कोश्चन से बहुत सारा क्वेश्चन आ जाता है उसमें अगर आपको नोट्स चाहिए या कुछ महतुपून सवाल आपको भेज करा रहा है तो कम से कम इस चैनल को अधिक से अधिक लाइक करिए वीडियो को शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए ताकि अधिक से अधिक लोगों तक यह पहुंच सके और हम ज्यादा से ज्यादा वीडियो बना सके क्योंकि मोटिवेशन जरूरी है किसी भी चीज के लिए ठेके थैंक्स फॉर वाचिंग थैंक्यू अच्छे से तैयारी करिए धन्यवाद